सब्सक्राइब पारगों में रहा है कि अभी फ्रणी करें दरहा है यह जरो हुआ धो खाया करने कारेजो किस्यों शाले बालाए कि आपूर खार अध्या, शाले ताइम पास के लिए तुम्हें यही स्कूल मिला था क्या सनी यह पुलिस का लफड़ा है न रूम का भाड़ा फूल इंजॉय तुम लोग शबाब पे द्यान दो और अपन लोग शराब पे चलो जाके मज़ा करते हैं यहां बेटे क्या चलेगा अच्छाव मेरे चांड मेरे अच्छा शराफत मुझे बाद बता बोलना रात का घना साया है शीतल चांड की काया है इतना पसीना क्यू आया है कुछ समय ने आया है काने दर लाना आप अम जब पीते हैं ना तो जुमते हैं अब जाके शराब उस पेड को फिला फिर वो भी जुमेगा फिर हावा चलेग पसीना गूम ले ले लेगे क्या है देखो बाई ये दारू बड़ी मुश्किल से ब्लैक में लेकर आय थे तो पीने के बाद अच्छी हवादेना ठीक है है अब अब लाधर है अब आ ठीक है अब यह अब यो यह अच्छा थे ब्यों इस प्तु दुमा आ नुमा धू अब मुझे एक सवाल का जवाब चाहिए, भाई, ए, क्या है रे, पूरा बाटली उसको चणा दिया, पर वो तो जूमा ही नहीं, आईसे काईसे, भाई, ये बकड, दारू के साथ बियर, दोनों को मस्त मिक्स कर डल, पेड कुदी जूमने लगेगा, जा, अरे, शर्मा क्यों रही ह अधि मस्त एसी के जैसे हवा पेखना, हाँ, अब तू जरूर खुमेगा, एक दूनी, दो, दो, दूनी, चार, अबे सोनो, चेरा पिलाई, पीयर पिलाई, दोनों इतना प्यार से पिलाया, फिर भी सिदह कसिदह खड़ाई, मार इसको, होड़ाई, यह यह, जो अणितना बही होगी हाँ, एक एक जितना, झालाई ऑर आज़े, ऑर आज़े… ऑście मैं पेखना चाराई दो मिनट चांती से नहीं बैठने थेते हैं अभी आए डाली क्या हो तुम ब्योडों को क्या है क्यों दे रही है काला जादू है रुक्जा मजाक मत करो मैं डरने वाला नहीं हूं तेरी तोप रुक्जा क्यों पक्यों सूंड़िए क्यों थीयो तुमेगे अच्छा है क्यों पहां धुक्यों डूरु कंप्यों अच्छा मुआ वालै अदनत्क stratव आपक ड़ा ये वर unavो है पगाए पड़ स हा आख सकते हैज अपज है आख बचच मैं आख camera पड़ मुश कर दो दीख ़ेखा कुश कर दुछ कुश कर दू एक वहीने बाह। बाह फ्रेक कितने भयानक बद्वू है कोई अंदर जाकर देखो आखिर सड़ क्या रहा है जो अंदर गया वो कभी बाहर नहीं आएगा जल्दी से कोई कुछ करो मुझे बड़ी जोर से आ रही है जोर से आई है तो तुम ही चले जाओ किसी आदमी को ही अंदर जाना चाहिए हाँ और तो ने मर्दों को सिर्फ टॉयलेट की ही लाइन में आगे रखा है तीचर तुम साथ चलो तो टॉयलेट क्या जहन्नूम भी चला जाओ ओहो इस टॉयलेट से ज्यादा बदबू तो तुम्हारे मुझे आ रही है दूर अटो यहां से अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है इस प्रॉब्लों की सेलुशन आ गई है कौन है वो वही मरेली नाक वाली जयत्ती टीचर जनम से ही वो किसी भी चीज को सूंग नहीं पाती वही चुटकारा देगी वरना आप से पहले आपकी नाक की रिटार्मेंट हो जाएगी सर सब ऐसे टॉलेट के बाहर क्यों खड़ेंगे अंदर से बड़ी तेज बदबू आ रही है और यहां किसी में भी चेक करने की हिम्मत नहीं है अब तुम तो सूंग नहीं सकती इसलिए राजदूद बनकर अंदर जाओ और शांती दूद की तरह बाहरा कर बताओ जरूर इस चर्बी की दुकान ने मेरे बारे में सबको बता दिया ऐसे तो मैं देख लूँगी ठीक है सर मैं अंदर जाकर देख लेती हूँ क्या कर रहे हो बेटी तुमने इसे बच्चे की तरह क्यों उठा रखा है ये तो कुद्रत का हिस्सा है ना अरे मैं कॉर्परेशन वालों को फोन करता ना वो इसे यहां से ले जाते हैं रहने दीजे ना वो आएंगे और इसे किसी कच्रे के धेर पर जाकर भेग देंगे मैं खुद इसे दफनाऊंगी पर आज यहां इंस्पेक्शन है जो भी करना है वो जरा जल्दी करो यह मरेली नाक वाली ही कुट्टे को ठिकाने लगा सकती थी वरना हम तो जिन्दा कुट्टे को भी हाथ लगाने से डरते हैं सही बोला अगर मैंने दुबारा इस धर्दी पर जन्म लिया तो मुझे तुम्हारे जैसी बनकर ही पैदाशन है होना है मेरे दोस्त क्योंकि तुम्हारी तरह मुझे भी सुने के जबरदस्ट शक्ति चाहिए रोज जिस दुख से मुझे गुजरना पड़ता है उससे सिर्फ मैं ही समझ सकती हूँ लोगों का फ्यूचर हातों की लकीरों में नहीं मेरे पोपट की चोंस में बंद है अभी अपनी चोंस से तुम्हारा भाग्य बताएगा चलो आजाद मिठू इसका भाग्य बताओ शर्मा क्यों रहे हो बहार आओ चलो चलो उठाओ तुम्हें भी घूस खाने की आदफ होगे अपनी आखों से देख लो कुबेर स्वेम बधा रहे हैं अब जो भी काम करोगे उसमें भाग्य तुम्हरा पूरा असा देगा अभी चाहे आटो के पैसे नहों पर भाग्य खु आपके चार्जिस क्या है खाली बीस रुपए और मिठु का प्राइस तोटे की क्या कीमत है क्या बोली मिठु बिकाओ नहीं है बता वर्णा तेरे कपड़े बिगवा दूंगी क्या समझते हो पैसे कमाने के लिए इस मासूम से पदिंदे का मिस्योस करते हो शर्म नहीं आत यह चोटा सा परिंदा तुम्हारे पूरे घर का पेट पाल सकता है हां तो अगर तुम खुद कुछ करोगे तुम अपनी फैमिली के लिए पता नहीं क्या कर सकते हो इसे खुली हवा में छोड़ने के बजाए तुमने एसे पिंजरे में बंद करके रखा हुआ है इस बिचा यह है इस कासली फ्यूचर आजाद मिठ्धू आजाद मिठ्धू पापा साजा मेरा धन्दा चौपन कर दिया तुने पेंट भरने के लिए किसी पर जुन करना गलत है तुम्हें पैसे ही चाहिए ना चीछ यह लो फेट भरके खाना हा जुब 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 और ले लो बहुत अच्छा है आपके लिए मैं उस दिन गई थी वहाँ पर मुझे तो उसका सामान बहुत अच्छा लगा अगली बार जाओंगी तो खरीदूंगी हलो क्या चाहिए तुम कमाल हो सच में बड़ी प्यारी हो बलकि सिर्फ तुम ही नहीं तुम्हारी सोच भी बहुत प्यारी है हां जानता हूं किसी अजनभी को ऐसे सड़क की पीश तारीफ करना अजीब तो है शायद घलत भी हो पर अपने जज़बात चिपाना भी तो घलत है मैं तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करता हूं क्या तो मुझ से शादी करोगी तुम तो कुछ कहीं ने रही हो मैंने कुछ गलत कहा तो सौरी हां गलत ही तो है किसी दो बच्चे की मा से यूँ सड़क पर चाटिंग करके सेटिंग करना गलत है रुको मम्मी आ रही है मेरे चैसी हाउस वाइफ सर्फ सबजी खरीदने और बच्चों को स्कूल लेने छोड़ने के लिए घर से निकलती है अब तो मैं इसे रोक कर मेरी यह आजादी भी छीनना चाहते हो रुको रुको अरे इतनी देरी कैसे होगे अब बताती हूँ आज तो बहुत ड्रामा हो गया बाबा काम खतम कर गए मैं घर वापस आ रही थी एक बेवकूफ अचानक मेरे पीछा करने लगा मुझे शक हुआ मैं मुड़ी तो देखा कि वो ठीक मेरे पीछे खड़ा हुआ था अच्छा और फिर बस दो मिनिट बात करके वो सी थे मुझसे शादी करने की बात करने लगा बाबा अरे सुनते ही मेरे तो होश उड़ गए मुझे तो लगा कहीं ये गवार मंगल सूतर जीब में रखकर न लाया हो पर मैं हूँ तो आपका ही हूँ पता है मैंने क्या किया बता मैंने उससे कहा कि भाई साहब मैं पहले सी शादी शुदा हूँ और दो बच्चों की मा भी हूँ मा दिवया वहां बेंच पर यही मम्मी मिली थी ना हा मा अरे बापरे लगता है गई भैस पानी में तूने जो कुछ भी कहा सब जूट का पर मैंने इससे सब कुछ सच कहा है मैंने तो इसे अपना दावाद मान भी लिया है इसका नाम है जगन मेरा दोस्त है और इसका दिल सोन का है बचपन से गुरु कुल में हम साथ ही पले बढ़े हमारी अपनी कोई फैमिली नहीं इसका मैं हूँ और मेरा ये है अगर आप चाहें तो रिष्टे की बात आगे बढ़ाते हैं हाँ बिलकुल बढ़ाते हैं एक ही बार मिलके आप फैसला कैसे कर सकते हैं तुम शायद हैं जलत समझ रही हो कि मुझे तो पहली नजर में प्यार हो गया था का या बिना तुम्हारी रजामंदी के शादी के बारे में सोचना भी बहुत बड़ी वेवकुफी होगी है इसलिह में तुम से अकेले में बात करना चाहता था? बाबा मैं इससे अकेले में बात करना चाहती हूँ हाँ हाँ बिल्कुल बात करो मैंने तो इससे घंटा बर बात की भाई मुझे तो लड़का अच्छा लगा आज तक जितने भी लड़के तुम्हें देखने आये तुमने सब को खरी-खोटी सुना दिया पर ये उन जमूरों जैसा नहीं है जाओ उपर जाके बात कर लो जाओ बेटा मुझे शादी करके घर बसाने में कोई इंट्रेस्ट नहीं क्यों? जहां तक बाबा का सवाल है मेरी शादी उनका सबसे बड़ा सपना है पर मुझे लगते हैं मुझे कभी भूल कर भी शादी नहीं करनी चाहिए तुमारी सुने की प्रॉब्लम के बारे मैं जानता हूं पर ये प्रॉब्लम इतनी भी बड़ी नहीं कि तुम किसी को शादी सही इंकार कर दो प्रॉब्लम तो तब होगी जब मैं तुमसे शादी करूगी मुझे पत्नी बनाकर कदम कदम पर तुम्हें मुश्किलें जहलनी पड़ेंगी शुरु शुरु में तुम्हें शाद साब अच्छा लगे पर जिन्दीगी बर जेल पाओगे इसकी कोई गैरंटी नहीं है पत्नी का मतलब सुक तुक बाटने वाली ना कि जिन्दीगी भर का बोज और इसके अलावा एक बर फिर मैं किसी अपने के मौत की बचा नहीं बनना चाहती मा मा के सैंडल्स गाइब है मतलब आज भी सबजी लेने मार्किट गई है चलो अच्छा हुआ आज मैं गाने सुनते हुए दांस करूंगी अरे यार लाइट चली गई इस लाइट को भी अभी जाना था क्या नो प्रोब्लम वाक मैं तो है जोती स्कूल से वापस आ गई पागन लड़की मा याव़की मा मा माँ मेरी बच्छा से माँ चली गए और मुझे पता तक नहीं चला जो भी मेरे साथ रहेगा उसकी जान पर खत्रा मंड़ाता रहेगा इसलिए मैंने लोगों की भलाई को ही अपनी जिंदगी बना लिया है अब हर कोई मदर टेरीसा तो नहीं बन सकता लेकिन उनके बताए रास्ते पर तो चल सकता है और भलाई के रास्ते पर चलने के लिए मैं हर बार अपने पती से परमिशन बिल्कुल नहीं माँगना चाहती मैं सिर्फ अपने पती का घर संभालने में जिंदगी नहीं बिता सकती एक मिनट तुमआरी शादी ना करने की वजह क्या है तुम्हारा कुछ ना सूंपा न या लोगों की भलाई में तमाम जिंदगी गुजारना एक बार फिर से कहता हूँ मैं तुम्हें बेहर चाहता हूँ और फिलाल तुम्हारे जिंदगी में बहुत कन्फूशन है It's okay, जब ये confusion दूर हो जाएगी, मैं तुम्हारे सबनों में आने लगूँगा और जब आने लगूँ, तो बाबा के हाथ मेसेज भी चवा देना फिर मिलेंगे एक और बात देख ले न, एक दिन तक्दीर हम दोनों को मिलाईगी जरूट छलो भाए तो, क्या पढ़ाया, टीचर ने? सोना था, अपसर ने दिल से सोचती है आज देख भी लिया, पर वो मेरी होके रहेगी कोई पसंद तो आई बाई हाई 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 जूती तुम्हारी मर्दी के बिना तुम्हारा पीछा करना घलत है उसके लिए आप सॉली, अब तुम्हे फोडोस इतनी पसंद आई गई हैं तो यह घलत ही मैं बार बार दोहराने को तयार हूँ हलो, एथर उधर क्या देख रही हो? मैंने सोच लिया है, शादी तो तुमसे ही करूँगा मैं अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ तुम्हारे साथ बिताऊँगा तुमने मुझे अपना दास नहीं बनाया ना? तो कसम खाके कहता हूँ, देवदास बन जाऊँगा मैंने तो बोल दिया, अब तुम्हारी मरसी पापा बोल रहा हूँ, दमाज जी ने एक वीडियो भेजी देखी, कैसी लगी वो? एक तब हीरो लगता है, पताओ ना पूर रख दीजे बाबा, बेवडे कहेंगे पूरे शराबी हैं आप, जितना पीनत पीओ ठीक है, ठीक है मुझसे बात पस करना आओ बेटी, साथ सपता पूरे हो गया ना? कार्तिक पूर्णी मा के दिन तुम्हारा व्रत भी पूरा हो गया देवी मा, तुम्हारी सारी मनो कामनाई जरूर पूरी करेंगी, ये लो थांक्यू दिदी, सभल के जाना देवी मा, इस उम्र में लड़कियां अपने लिए अच्छा वर मांगती हैं पर मैं चाहते हूँ कि मेरी शादी ही ना हो मैं नहीं चाहते कि मेरी वज़ह से कभी किसी को कोई कश्ट हो प्लीज किसी तरह बाबा का मन बदल दीजे और जगन का भी, जो हर जगा परछाई की तरह मेरा पीछा करता है प्लीज हर दो हो प्लीजू और दे कुस्के सारिके ठीज़ए अरे बेटा कबसे मैं चिला रही कि तुम्हारी सारी में आग लगी है तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा था घ्या इसलिए शायद ध्यान नहीं गया होगा च्लों जाने दो इस लड़के की रूप में आकर स्वयम भूले नात ने तुम्हें बचाया है नहीं तो अनर्थ हो जाता कम से कम अब तो समझ जाओ जोती तुम्हें भी कोई ख्याल रखने वाला चाहिए इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने तुम्हारी जान बचाई है मैं चाहता हूँ तुम खुद अपनी हिफाज़त कर पाओ आगे जो तुम्हारी मर्जी वैसे तो स्कूल के अंदर भी साफसुत्रा टॉइलेट बना हुआ है लेकिन खुले में पेड के दीचे थंडी हवा में सौच करने का मज़ा कुछ और ही है कितना मज़ा रहा है जोरे बारे वा अरे चूपो जा अलका होने के टाइम पर काई कुछ डिस्टरब कर रहा है चूप चूप आज में इस बेड को इतना पानी दुगा कि यह हरा बरा हो जाएगा मर गए मर गए उपर से बसी रहा चूट रहा और यह बंद भी नहीं हो रहा है यह केशी बाए बागो बागो जासे यह यह रायता किस ने भालाया बोलो मुह में नहीं है क्या सज बोल दिया तो इनकी भी मेरी तरह पैंड की लिए हो जाएगी तुन हो जाते हो तुमारी कंप्लेंट सुन सुनके मेरे कान पग गए है सबसे सचे इंसान शराबी होते हैं साब अगर डियो साब यहां इंस्पेक्शन के लिए आ गए तो क्या जवाब दूगा हुए और कोई रास्ता नहीं है ध्यान से सुनो जब तक कैंटीन का स्टॉक नहीं आता तब तक तुम सब खाने के इस नुकसान को अपने जेब से भरोगे और बच्चों के लिए खाना लाओ प्लेट ठीक से पकड़ो बिटा अब तुम आज दीजी यहां जितने भी टीचर हैं सब अपने अपने घर का खाना खाते हैं और तुम बच्चों के साथ बैट कर वही खाना खाती हूं जो बच्चे खाते हैं तैंक यू बहुत अच्छा लगता है मौसी अंड़ा दो जानती हूं तुम्हें तो दो अंड़े भी कम पड़ेंगे चलो शुरू हो जाओ टीचर पहले खुद खाती है उसके बाद बच्चों को खाने देती है टीचर आपको अंड़ा पसंद नहीं है ना तो ये भी तुम्ही खालो थैंक यू वैसे एक बात बताओ तुम्हें सब अंड़ा बिट्टू कहकर क्यों बुलाते हैं वो क्या है ना टीचर जब मैं अपनी मा के पेट में था तो उन्हें प्रोटीन नहीं मिलता था इसलिए म क्योंकि मैं रोज तीन-तीन टिफिन भर कर चावल ले जाती हूं इस वाले टिफिन को मैं अभी खाऊंगी ये वाला चावल मैं रात को खाऊंगी इसमें पानी डालकर रखूंगी और सुबह ना धोकर नाश्ते में खाऊंगी मेरे पापा नहीं है हमारे सर पर पांच लाग का करजा है हम खाने का पैसा बचाते हैं ताकि ये करजा जल्दी खत्म हो जाए टीचर स्कूल का खाना नहीं होता तो हम कुछ नहीं कर पाते अपनी मा को आज किसी होटल में खाना खिलाना आप तो मेरी टीचर है ना मैं आपसे पैसे नहीं ले सकती और आज के बाद कोई भी एक दूत्रे को ऐसे नामों से नहीं पुकारेगा तुम्हारा नाम बिट्टू है और तुम्हारा नाम संध्या है ठीक है ओके टीचर टीचर प्रिंस्पल साब आपको बुला रहे हैं तुम चलो मैं आती हूँ मैं अगर यह काम मैंने किसी और को सौपा तो काम पूरा होने तक इन बच्चों के भी बच्चे स्कूल में आकर पढ़ने लगेंगे लेकिन जोती तुम एक जिम्मेदार टीचर हो इसलिए मैं चाहता हूँ कि आज भले ही थोड़ी देर हो जाए लेकिन एक्जाम के पेपर् कर बच्चे सिर्ष टूर्प हाँ लेकिन हो गले की बच्चे सुनिह को झाल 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 लगता है मेरी पैंट फिर से कीली होगी नौकरी से जदा मुझे अपनी जान प्यारी है नौदो क्या रहा हो जा पापा प्यूदो क्या प्यारी है झाल प्यारी है अब अर वाफिया वार से जर वड़िया दो भी अर भाफिया वाफिया वार विए अर वार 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 वोर वारिवा हुण प्रोड़को उच्छे, हेल्प हेल्प इस लड़की ने आपकी जान बचाई है बाल मार शुक्रिया बेटी बता ना बेटा बेटी तुम नीजे किस वज़े से आई बताना छुप क्यों है बेटा बस मुझे पता चल गया बाबा पता चल गया कैसे पता चल गया मुझे महसूस हो रहा था वही तो पूछ रहा हूँ बेटा तुम्हे आप महसूस कैसे हुई क्या तुम्हें वह बजली के तारों की बद्बू महसूस हुई क्या जलते वे तारों की बद्बू ऐसी होथी है एक मिल्ट, एक मिल्ट दुको यह सुगो खुश्बू आई Kोषभू आई अजीब सी खुश्बू है, अच्छी भी और बुरी भी अब इसे समूंगो खुशबू आ आ रही है ना ना इन्हें सूंकर अच्छा लग रहे है बाबा हां फिर फिर से भाहा है अच्छी खुशबू है अरे वाह तु सूंसक्ति है तरु शक्ती वापस आ गई बटा है ऑग्वार्ण सक्ति है भगवान तेरा लाग लाग शुक्र है आजो आज़ा भगवान तेरा लाग लाग शुक्र है बेटा एक वीनेट्ट्ए वेटा ये खारी ना अच्छा दगा ना क्या बात है मैडम आपने लड़कों वाला परफियूम लगाया है क्या हाँ सही कहातिम ने पर इसे कैसे पता चला अरे वाँ जी होती मैं तो दिन पर दिन खुबसूरत ही होती जा रही है बच्चों मैं अपनी आँखें बंद करने वाली हूँ जो बच्चे नहाए नहीं है या जिनकी यूनिफॉर्म गंदी है सब अपनी अपनी सीट पर खड़े हो जाओ तुम सबके सब नहाए नहीं? येस, मेश? और क्यों? मिस? बताओ मैं बताओ, मेरी मम्य आपकी बारे में क्या घरती है? उस खराब नाक वाली टीचर को कुछ नहीं पता चलेगा मेरी माँ आपके बारे में क्या बूली पता है? प्लीज, अब मुझे और कुछ नहीं सुनना, आज मैं तुम लोगों को यहां नहीं पढ़ाऊंगी, ग्राउंड में पढ़ाऊंगी येज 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 अब आपरे, आज तो बाल बच्चरे बाल बच्चरे येज येज झार अो जो कि उंदा लागी लिए बाराई रहाएं inici दो पञ करना कहात व्रुझघ कर दो लोकाँ प्रीजार भश्तों से एज़ कर दो कर दो प्रीजी कर दो कर दो कि कर दो। मेरे भाईया की मौत कैसे हुई पहले भाईया योगा कर रहे थे थोड़ी देर पुजा पाठ किया फिर किसे ने मार दिया पोस्ट मौटम के मुताविक रुद्राक्ष माला की वज़े से इनकी मौत हुई है बाहर से किसी के आने या जाने का कोई सुबूत नहीं मिला सीसी टीवी फुटेज में भी आपके भाईया और चड़ा जी की मौत के दस मिनिट से पहले से सारी फुटेज पूरी तरह से बरबाद होई है फोटो देखिए एट किसी आति के बरला जाने कितना कंफ्यूशन है बड़ा ही रेर केस है ये पैर का निशान हद से ज्यादा भारी है ना ये किसी आदमी का लगता है ना औरत का खुल के बोलना जब भी कोई आदमी चलता है भले ही वो 35 किलो का क्यों नहों निशान गहरा बनेगा और और औरत होगी तो 85 किलो की क्यों नहों निशान हलका ही बनेगा पर इस निशान में आदमी और और औरत दोनों का असर दिख रहा है मतलब किसी किंणर का काम है बढ़िया सवाल करेक्ट जवाब देने के लिए मुझे इस पैर के निशान को चेक करना होगा माइक्रो मिलीमीटर रेंज की अक्यूरसी पर फिर सारे फैक्स को मिलाकर चारों तरफ की डेंसिटी पर गौर करने के बाद ही कुछ बता पाऊंगा तो इसमें दो दिन लगेंगे मैं टूर से लौट कर ये काम कर दूँगा बाई गाइज बाई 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 ब्रो तेरी तूर तो यहीं कराऊंगा सर सर यहां पर खून खराबा मंगे दो दिन की कीमत तुझे पता है नहीं सर नहीं पता दो दिन पहले मेरा भाई सिंदा था अब मर चुका है काम अब ही चालो कर तो स्वीट थैंक्स हापी टीचस जे थैंक्यू कहा था ना मैंना हमें ज़रूर मिलवाईगी तकदीर कॉफी विदाप शुकर यह मत सोचना मैं कॉफी पिलाकर भगभग सुनातर हूगा मेरे माबाप के मरने का मैंने कभी अफसोस नहीं किया क्योंकि मैंने कभी उने देखा है पर मैंने तुम्हे तु देखाया और अगर तुम मेरी जिन्दगी में नहीं आई न fishermen ं तो बहुत ज्यादा अफसोस होगा कह Tucson पिलन आगो यह लिए और तुम मिल गई तो खमी पूरी हो जाएगी अच्छा वैसे वो तुम्हारे सुम्हने की प्रोब्लम तो सौल होई चुकी है ना तो मेरे दिल की प्रोब्लम भी सौल कर दो मैं इंदजार करूंगा जब भी जवाब देना हो कॉल कर लेना मुझे भाइ कि अरे बापरे सपना था मैं तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करता हूं देख लेना एक दिन तक्दीर हम दोनों को मिलाईगी जरूर बाबा मैं अपनी फ्रेंड की शादी में जा रहे हूं खाना खा करी आऊंगी जोती बटा तेरी फ्रेंड्स तेरी शादी में कब आएंगी ये तो अब आप ही डिसाइड करेंगे ना बाबा अरे मतब तु तैयार है हां बाबा चितने में लड़के मुझे यहां देखने आये सब ने सिर्फ और सिर्फ मेरी कमजोरी ही देखी और कुछ के नजर सिर्फ हमारी इस चोटी सी जमीन जायदाद पर थी पर जगन वैसा बिलकुल नहीं है बाबा उसे पता था ये फैसला आ बाद चितने अरवा पला आगे हां तिक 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 फुट्प्रिंट के डेंसिटी से पता चलता है कि कातिल कोई किंदर ही है सर आपने बिलकुल सही कहा ये एक लड़की का ही बाल है मुझे ये सब मत बता इसका नाम बता कैसी दिखती है कहा रहती है इस बाल की मदद से हम उस तक पहुँच सकते है या नइ impossible है सर इंडिया में ऐसा सिस्टम है ही नहीं inडिया क्या कहीं भी मुमकिन नहीं है मुमकिन है सर कैसे मुमकिन है दुनिया में पहली बात, तीन साल पहले किसी ने ये आविशकार किया था इन लोगों को information artist कहते हैं ये मुझरिम की इस्तमाल की हुई चीज से उसका हुलिया पता लगा सकते हैं ये technique कभी fair नहीं हुई क्यासे? लोग जिस टिगरेट को पीकर फेग देते हैं उससे, जिस चुइंगम को खा कर थूख देते हैं उससे डिने टेस्ट के इस्तिमाल से उस इंसान का चेहरा बना सकते हैं एकदम सेम टू सेम ऐसे आर्टिस कहां मिलते हैं? अमेरिका में अमेरिकियों का दिमाग काफी तेज है यह आविश्कार इंडियन नहीं किया है प्लीज कम कि वैंग जब आर्खे लग। क्गाहिए बडया का इंड़े है झार नहीं ङसलेपeze ऐस बड़े बिसका यह तुम्हें पूरा यकीन है यह बाल इसी लड़की का है येस अफकॉस, हंड़ड पसेंट इसका फोटो निकाल और आधार काड के डेटा से मैच कर और घसीटते हुए लेया काम हो जाएगा भाई काम हो और इसी ले काम हुए खुमी का और इसी लेतो करे देफ खन् er इसी लेतो, कुर लेफ़सा काम हुए अ मल var आधार पत्यादा कौन है तू कौन है नहीं पहचाना कौन है तू हां तक नहीं पहचाना मुझे तादेवर्ना छोड़ोंगा नहीं तू मर गइथा ना मुझे मरे तो आज पूरे 32 तिन हो गया है तो शोड़े मुझे तूम्हारे सारे आद्मियों को मार और भचे उए शेतानों को भी मार डालूंगा है हुद fig है है चोड़ वकिश्ट है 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 a जर को कि अ तो कि अ रहन नट कि अर आगक यह को आगक 익ह सवस्यQueen ङ्ट कि अई जर जरह दो है अ कि अग। वह प्रफ वऽ कि अज़ से कि अज़ रख कि अज़ से ए भाई उर्फ बहुँ चाने, ज़ुँ तो जगुँ भाहु पाहु! उर भुटेजाने लुटेर्ष unकते बड़ेस? नए ! नए ! झालो झालो प्रूपर प्रूद नाटकर दो पूज कि अढू दो रिए दो हुआ हुआ। कौन है यहा प्लीज जबाब दो कौन है यहा कोई तो मुझे बताओगी यह क्या चल रहा है तुम कमाल हो सच में मैं अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ तुम्हारे साथ बिताओंगा तुमने मुझे अपना दास नहीं बनाया न तो कसम खा के कहता हूँ देवदास बन जाओंगा कंतीर ने हमें मिलवाया भी तो किस रूप में तुम सोच रही होगी कि मेरा यह हाल हुआ कैसे यह बताने के लिए तो मैं पूरी कहानी सुनानी होगी जोटो कडेंगे क्या रहे शाणे चाही गिर जाती तो लेकिन गेरा तो नहीं न चाल बी और निकल क्या रहे चोटो गदने पानी में गिलास धोता है तो बदबू आती है साफ पानी में दोने में क्या तेर को तकलीफ है काम की टाइम में पकपक मत कर अधीक अनने गरम पानी कम दे जाल दर हो चलने का ल हादा है वो इच गरम पानी में गिलास कायकों है तु त्वे शुभर शुबर चायपी प्रिप्री आ स्य क्यू चायओ लिगों परिशान चाहरा हो है गर्हलिन भादः थिछे पाटिली तेरीन कमेतीर है। तो थैंट सिते हीिम्हास, जो थेँव सेता है। को रहा है टोफ में शोमें। तैसा है के जूखने के लिए क्या बिदिटीर। जिटीरर रर्त। hai, जब डबन माची करनो कि테ंश किया टोफ। यह दुकन आप कीचे ना काम दंदा एकदम टकाटके एक चाय कितने की दस रुपे गी न उसमें दो रुपया लेबर तीन रुपया टोटल खर्चा बोले तो पर गिलास पाच रुपया कमाई और अखा दिन में हजारो गिलास चाय बेशते हो फिर भी आपका ये छोटू टीन पेच लगे लिए पहले भजिये का पंदरा रुपय दो फिर डाक्टर को हजारो रुपय दो अपन बोला थोड़ा साफ सपाई रखने का कोई जूरूम किया क्या दो टके के छोकरे की लंबी सबान तो देखो अभी अगर साइलेंट नहीं हुआ तो पुलिस बुला के ह यह चाय की नहीं गंदगी की दुकान है ना इसने हाइजीन कैप पहनी है ना भजियों को ठककर रखा है ना नो स्मोकिंग भोड लगाया है और चाय पत्ती में मिलावट है सील इड़ तो जानता है किसकी दुकान सील कर रहा है दुकान सील करने से में डर जाओंगा क्या मैं टी शॉप ओनर्स यूनियन का लीडर हूं समझा इसी शेर में मेरी 152 दुकान है तेरे जैसे 36 ओफिसर आय और गए एक घंटे में ये सील उखाड के तेरे मुँपर मारूंगा मैं दे ये जानकारी देने के लिए धन्यवाद है इसकी 152 दुकानों पर मुझे ताला देखना है कोई पूछे तो बोलना फूद सेफ्टी डिपार्टमेंट असिस्टेंट कमिशनर जगन का ओडर है किसी का बाप ये सील नहीं हडा सकता तेरे माजुआट ए पेंटर भाई वो नमबर प्लेट पेंट करने का है बोले तो तेर कुकाला पिला कर दूँ सर आप एक्या कड़ा गेट अप है सर तेर से क्यों आए हो रास्ते में नेक काम करने के लिए रुग गया था कैसा नेक काम एक एक्सिडेंट हो गया था सर हॉस्पिटल गए थे क्या नहीं वीडियो बना के फेस्बुक पे फीलिंग साड वाला पोस डाला आपको भी टैग किया है सर यह साइकल और साबान लेकर जल से जल आफिस में आकर मिलो सर सर वो सर पूरी दुनिया पोस्ट करती है तब तो कुछ नहीं बोलते हैं सर कल चाय की दुकान आज कहा रेड मारनी है आज कोई रेड नहीं बहुत भूख लगी है चलो कहीं खाते हैं ए सकसे ना भूख लगी है तुझे पानी तक नहीं पूछते आज पूछ रहें भूख लगी है कि नहीं जवाब क्यों नहीं दिया तुमने दो दिन से कुछ नहीं खाया मालिक तो बताओ कहां खाने चलें पास में उनली सांबर करके एक होटेल है वहाँ चलें क्या अ, यहां सेर्या का बहुत फेमस होटेल है सर देखिया आभी से कितनी नहीं भेड़ लगी है मैं भी रोज इदरी ठाता हूं और कोकमे तो नहीं खाकतिते example मैं पैसे deal यह लेता हिनी अ बथर सर्यों यहां में गक्या कूद सर्वेस है आप ऐसे भीड में आएंगे तो मैं कैसे काम कर पहुंगा क्या खुछ भुआ रहे हैं यह तूखा तुम लोग अपना अपना लेकर आ जाओ रहे सर खाना सूंगने के बाद मैं रुकता नहीं हूं मैं दूसरे आज से खालूंगा अच्छा हम खाने नहीं आएं रेट करने आएं सर वाश बेजन बहार है आप अंदर नहीं आ सकते अभी सॉरी सर दाल का से ली थी सर वो मैं जितना पूछाओ थना बोलो बोल का से ली स्रीमेन यू लेजेंटिस लीए था मने सर बोल डाला क्या मिलाते है उस दाल में पैकेट पर लिखा है साब देशी गीवाली दाल है हम फूच सेफटी ओफिसर्स हैं जूट मत बोल ओफिसर हो तब तो सच बोलना ही पड़ेगा जानवरों की चर्वी मिलाते हैं हेस्ट बढ़ता है उसे पबलिक दाल के साथ उंगलियां पीचबा डालती है कितने कमीने हो तुम दाल में चर्वी मिला रहे हो उस होटल को वेजिटेरियन समझके लोग वहां खाना खाने आते हैं बे लिखते हो देसी की और मिलाते हो चानवरों की चर्वी क्या यह अखरत नहीं है इस तुम्हारे पल्ले नहीं पड़ेंगी तुम लोग अपना रेड़ बताओ जेब गर्म करो और यहां से चलते बनो मेरी जेब गर्म नहीं होती है देजा करम होता है है यह तुने अच्छा नहीं किया अब तुझे हास्पिटल भेज़ता हूँ तुझे भेजने की ज़रत नहीं मैं खुछ जाने वाला हूँ से लट रुकी दाती सक्सेना सर पड़ो इसकी एक्सपारी डेट क्या है 23-5-1983 यह तो कंपनी खुलने की डेट है सर जो जानकारी ज़रूरी नहीं है वो तो क्लियर है पर एक्सपारी डेट को काटके मिटा दिया गया है इस पैकेट को लेकर आओ मेरा साथ इस ब्रेट की एक्सपारी डेट बताना चापा तो आज के उपर पढ़ना नहीं आता क्या साफ साफ देखने रहा है तुम्हें पढ़के बदा दो मुझे अरे भाई धंदे का टाइम में दिमाग मुत कराब करो लिखा इस पर जाओ जाके अपना काम करो यह अपना काम ही कर क्या क्या कि घूर कह रहा है हम फूड सेफ्टी देपार्टमेंट से आएं साफ जी और पैकेट ऐसा ही है थो कि यह बास कहें के पब्ली को मामू बनाने के लिए एक्सपाइरी डेट में टाके ब्रेट बेच रहा है किसी पैकेट पे डेट नहीं है सर सिर्फ ब्रेट ही ऐसी चीज है जिसे घरी मरीज खरीद कर अपना पेट भार सकते है और तुम उसे खराब होने के बाद बीच रहे भीड़ की शेल्फ लाफ सिर्फ चार दिन दिन की होती है अगर दस दिन बात कोई खाय ना तो जानते ऐस इंसान का क्या हाल हो गारख मेरे कुर्सी कट जाएगी साफ अखेली सिर्फ तेरी कुर्सी नहीं कटेगी आपका मतलब दीन साफ सखसे ना तुम पहुच गए ना सर आपके कहे मुताबिक फैक्टरी के सामने ही खड़ा हूं अगर कोई गाड़ी बहार निकले तो उस पर नजार रखना सर एक ब्राउन गाड़ी आतो रही है ठीक है उस गाड़ी का पीछा करना शुरूब ठीक है सर कहां तक पहुचे सर नॉर्ट साइड फ्लाइवर के उपर चीक है पीछा करते नहों सकसे ना सर गाड़ी शहर से बाहर निकल चुकी है इसका पीछा करता रहा तो कण्या कुमारी तक ले जाएगा सर यह मुझे कुछ भी हो जाए वो गाड़ी हाथ से नहीं निकलने चाहिए पीछा करते रहो सर कारी अफसर होने के बावजूद कच्रा उठाना पड़ रहा है कि अधर नहीं यह लोग है कि अधर गाड़ी कच्रा गिरा के चली गई सर अलो जाते चार चार चिलाते रहते हैं मगर अपना फोन चार्ज नहीं करते हैं सक्सेना अरे सर मैंने कुछ नहीं बोला मेरे मूझ से निकल गया है सर अब क्या करना है सर कच्रे की तलाश हिलो सर मैं एक आफिसर हूँ और मैं एक सीनियर आफिसर जो हुक्म मेरे आका सर ये क्या है अच्छा खासा ड्रम तोड़ के फैंक दिया लोग इसमें पानी भानी भर के रखते हैं हमारे घर में तो राशन रखा जाता है इसमें इसे बेच के दो ती नजार तो मिल जाता सर वही तो मैं भी सोच रहा हूं सक्सेना ढूंडों यहां कहीं एसा टुकड़ा और है हां सर अरे पाप सर यह ढूंड रहेंगे कोई फूड कांपनी फॉर्मलेन का क्या गरेगी तक सक्सेना समझ गया सर कट्इंग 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 शेयर करेगा कि अब गया तोने संधी सब गटिंग जमीन जाए दार गई तब पेजला मैंने अब खुछ नहीं बचा यह दारुने मुझे नंगा खर दिया भाई जद उदर गई तेरी समाल तेरे कहने से कुछ नहीं होने वाला है इसे निकल और जो बोला मैं है वह यह सब बन गर दो कटिंग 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 मुझे भी कटिंग में पीनी है अचा दस रुपे काम है आजा आजा कोई बात में थैंक्यू भाई जड़ेगी नहीं तो बताएंगे नहीं शराब बरबर बटनी चाहिए बिलकुल सर का पैक थोड़ा स्ट्रॉंग बना सकसे न चड़ेगी नहीं तो बताएंगे नहीं तुम कौन हो भाई अभी आगे सर समझाएंगे मैं कौन हुई जाने दो तुम तो खुद को भी नहीं पहचानते माइक्रो बायालेजी स्टूडेंट हो न वो भी गोल्ड मेडलिस्ट एक शांदार फूड कंपनी में 75,000 मंतली स्टैलरी चाहते दो किसी अच्छे से होटल में बैट कर पी सकते थे पर तुमने उस नौकरी को लाद मार दी और ऐसे छोटे से दारू के अड़े पर कटिंग दारू पीते हुए तुमें शर्म नहीं आती मेरे बारे में तुमको केसे पता शर्म तो आती है सर ऐसी घटिया कंपनी में काम करके शर्म तो आईगी न महनत और इमानदारी की कोई वैल्यू नहीं है सर सब किताबी बाते हैं उस फैक्टरी में काम करने से अच्छा है मैं यहाँ दारू पीकर अपनी जानगा मादू तुम जिस फूड प्रोड़क कंपनी में काम करते थे वहाँ फॉर्मल न यूज होता था फॉर्मल न ही नहीं सर क्या करें सर इस बार का बिल भर दूँ क्या मैं जो भी बिल है उसे भर दो और इस अड्डे को सील कर दो इपर भी रेड हो गई पता ही नहीं चला वा प्रेबाद इस्क्यूज मी रुख जाईए आप लोग कौन है और यहां पर कैसे आए वो तलाब से राइट लेके गोल चक्कर से लेकर यहां पहुँच गये और बोलूँ फूट सेफटी ओफिसर्स अरे तुझे तो निकाल दिया था ना तू लेके आए इनको हम इसे लाए हैं चलहाट सुनिये तो सर मुझे अपने बहुत से बात करनी पड़ेगी अरे ओ जीनियस इधर जैमर लगे हैं कॉल वाल जाएगा नहीं अलो सर एलो बोलने से फोन नहीं लगे हैं प्रभाकर सर बिना बॉस के परमिशिन के आप चेक नहीं कर सकते आप चेक नहीं कर सकते सक्से ना जब तक दूद में मिलावट की जाज पूरी नहीं हो जाती ना कोई अंदर आएगा ना कोई बाहर जाएगा दास्माइब अलो प्रभाकर वेडी हो ना रेडी सर बताओ इस दूद में क्या-kya मिला सर प्रोटीन की मातरा बढाने के लिए दूद में मेलमाइन मिलाया गया है मेलमाइन क्या है? मेलमाइन एक केमिकल है जब एक लीटर दूद में पानी मिलाकर उसे चार लीटर बनाते हैं तो दूद के अंदर का प्रोटीन लेवल भी खट जाता है इसी प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए ये दूद में मेलमाइन मिलाते है नेक्स्ट और तुम तूध में मिरो के और क्याय के मिलाया सर, दूध को चिकना बनाने के लिए कॉस्टिक सोडा भी यूज किया है ये क्या दूध में सोडा डाला हुआ बेवडे लोग दूध में दारू पिएंगे कॉस्टिक सोडा क्या होता है जवाब दो मुझे टॉयलिट और कपड़े दोने में काम हाता है वो, और तुम ज्याग बढ़ाने के लिए उसे दूद में डालते हो यह ना, सर, दूद को लंबे समय तक प्रिजर्व करने के लिए, फॉर्मलिन मिलाया गया है, फॉर्मलिन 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 तुम्हें पता है फॉर्मलिन का सही इस्तमाल क्या होता है लाश को सरने से बचाने के लिए इस केमिकल को तो सूबना भी खतरनाक होता है और तुम इसे दूद मैं मिला रहे हैं जिसे मासुम बच्चे पीसे सर सही माइनों में ये दूद नहीं स्लो पॉईजन है मरने के बाद भी दूद का इस्तमाल होता है पर तुम लोग दूद पिला कर जीते जी लोगों को मार रहे हो करुंदो! कब से कम आप तो समझाओ चाहिए मैं चाहता हूँ तुम खुद अपनी हिफाज़त कर पाओ हाँ से सारे से बुद्सवाई सलामत है से ठीके दस मिनिट में वाचता हूँ सर गुड बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया तुमने साबित कर दिया कि तुम कितने काबिल हो जनता तो बस पुलिस लॉइंफोर्स्मेंट और इंजिनिरिनिंग डिपार्टमेंट के बारे में ही जानती है पर आज तुम्हारी वज़े से लोग food safety department को भी जाने लगे हैं पहचाने लगे हैं उम्मीद है तुम्हारे पास सबूत होंगे दिखाता हूं सर इसका नाम सूरच चडड़ा है ट्रेडर्स यूनियन का लीडर और टी शॉप ओनर्स एस्सोसियेशन का प्रेजिडेंट जब हमने इसकी दुकान के टी सैंपल उठा कर चेक किये तो इसकी चाय पत्ती में अफीम मिलाया हुआ पाया गया पर चाय में मिलाने के लिए ओपियम आया कहां से दिनेश वर्मा केरला के सबसे बड़े चाय बागानों का मालिक आम तोर पर टी प्लैंड के 10-12 साल का होने के बाद ही पत्तों में सही ताकत, फ्लेवर और टेस्ट आता है मगर इन टी प्लैंड को दो से तीन सालों में तैयार समझ लिया जाए और पत्तियों को जितना हो सके जल से जल तोड़ लिया जाए तो ताकत, फ्लेवर और टेस्ट इनमें से कुछ भी नहीं मिलता लोगों को इस बिना स्वाद वाली चाय का आदी बनाने के लिए चाय पत्ती में अफीम मिलाये जाता है सर जिसे पीने से कई तरह की बिमारिया हो सकती है सबसे बड़ा खत्रा अतरीका कैंसर इसका नाम है डैनियल, क्लीन वाटर कमपनी का मालिक सब जानते हैं रोज 6 लीटर पानी पीने से शरीर की 40,000 बिमारिया ठीक हो सकती है पर जो इंसान इसकी कमपनी का बना क्लीन वाटर पानी पीता है उसे 40 लाग बिमारिया हो सकती है हर इलाके में ऐसे डारेक्ट नल से भरी पानी की बोतलें बेची नहीं जाती वहीं बिखती हैं जहां लोगों का आना जाना ज्यादा होता है इन बॉटल्स पर लिखा अड्रेस और दूसरी जानकारिया सब जोटी होती है अरे बाबी ये है विकी मलहोतरा प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर में जबरदस्त पहुँच रखने वाला बिजनिसमैन हेल्थ मिनिस्टर का एकलोता और लाडला भाई मिनिस्टर के रिसूक का फायदा उठाने का मौका कभी नहीं चुकता और इसका फेवरेट बिजनिस है मैं पता करवाया है और बहाँ से सीधा भजिये बनाने वाले और चाय बनाने वालों की टप्री पे जाता है सिर्फ कोकिंग ऑईली नहीं इसके और भी बड़े-बड़े बिजनिस है जैसे पोल्ट्री फार्म जो करीब 50 एकर जमीन पर फैला है किसी चूज़े को बड़ा होने में करीब 3-4 महीने का टाइम लगता है तब ही ये सेहत बंद रह पाते है पर इसकी पोल्ट्री फार्म में पढने वाली मूर्गियों को कॉलिस्टिन नाम की एंटिबायोटिक का एंजेक्शन दिया जाता है जिससे सिर्फ 48 दिनों में ही इनका वजन बहुत बढ़ जाता है इस अबनॉमल ग्रोथ से इने खाने वाले कई बिमारियों के शिकार होते है खास कर अगर इने छोटी बच्चिया खा ले तो 7-10 साल की उमर में ही उनका शरीर टाइम से पहले जवान हो जाता है उनके पीरियट की साइकल पर बहुत बुरा असर पड़ता है फिर धीरे धीरे बिमारी बढ़ती जाती है और यूट्रिस कैंसर हो जाता है अगला बिजनस वो चीज जो हर घर की जरूरत है दूद मेरे पास उनके खिलाफ दूद में मिलावट करने के सारे सबूत है और इसलिए मैंने कली उनके सबसे बड़े प्रोड़क्शन प्लांट को सील कर दिया था इतना नई हाइब्रिड केला जो कभी नहीं सरता सेपर वैक्स की पॉलिश करके उन्हें चमकाया जाता है स्टीम इडली को प्लास्टिक में पकाते हैं कुत्तों के मीट को मटन बोल कर बेचते हैं और ऐसी सेक्डो चीज है आज के समाने में खाकर सेहत बनती नहीं है सर उल्टा खाकर वो खराब होती है इस जहरी ले खाने को हम जितना ज्यादा खाएंगे उतनी ही तेजी से हॉस्पिटल जाएंगे अगर इस मिलावट को नहीं रोका तो कैंसर और ज्यादा बढ़ जाएगा और ये कैंसर कोई बिमारी नहीं है बलकि धंदा है इसलिए मैंने उन जगाओं को सील कर दिया मैं अपने तजरुबे के अधार पर कह रहा हूँ जगर मैंने तुम्हारे जैसा इमांदार आफिसर कभी नहीं देखा हम किसी एक को भी बचने नहीं देंगे अच्छा किया तुमने सील कर दिया मैं इन मुझरिमों को कटगरे में खड़ा करूँगा और इनके खिलाफ सक्त से सक्त लीगल एक्शन लूँगा सारे के सारे सबूत मेरे हवाले कर दो क्यों सर ताकि सारे सबूत उन्हें लटा दे सिर्फ सूंगे समझ जाता हूँ कि किसी चीज में मिलावट है या नहीं फिर आप तो मेरे सीनियर है आपकी इंसानियत में मिलावट है इतनी सारी फर्म और कंपनी बंद करने के बाद भी मुझे ताजब हो रहा था कि अभी दक आपका कोई फोन नहीं आया उन घलत धंदे वालों ने एक बार भी मुझे रोकने की कोशिश नहीं की तब मुझे अंदाद आ हो गया तुम सब के सब मिले हुए हो आपने सोचा था ये सारे सुबूत आप मुझे से हाथिया लेंगे है न मैंने आपको ये वीडियो इसलिए दिखाए कि शाहिद ये सब देखकर आपके अंदर का सोया हुआ इंसान जाग जाए मगर अब ही आप इस मिलावट के ख़ड़े नहीं होंगे तो आपको भी जेल जाने से कोई नहीं रोक सकता अबे लॉंडे पहले अपने आपको तो बचा ले सब के सब अपना जमीर बेच चुके हो चूँ बे सोचा पड़ा लिखा ओफिसर है तो लडाई नहीं जानता होगा चाहता क्या तू है जमीन खोद के गार दूँगा सारे भेड़ी ये सही जगाए कठा हुए हो अपने आपको सरंडर कर दो मेरे कंपनी में पैर रिखते ही सभी ऑफिसर्स के पैर कापने लगते हैं जानता है क्यों क्योंकि उनकी एक फैमिली होती है पर तू तो आनाथ है इसी लिए तेरे अंदर डर नहीं है पर तू हम से डरेगा मैं सिर्फ भगवान से डरता हूँ इसलिए आखरी वार्निंग दे रहा हूँ जर्म कबूल करके मेरे सामने घुटने टेको और सरंडर करो वरना तुम्हारी आने वाली नसल भी वही जहर खाएगी जैसे तुम दूसरों को खिला रहे हो चुपकर हमारी नसले खाएंगी नहीं बलकि दूसरों के गले में ठूसेंगी आज तो बस ये कमिश्टर हमारा पिला है कल अदालत और सारे मिलिस्टर हमारी जेब में होंगे सुन ऐसे सबूत हम अपनी जूती की नोक पर रखते हैं आदालत चाहे तुझे छोड़ दे पर मैंने ये विडियो हर सोशल साइट पर डाल दिया है जो वायरल भी हो चुकी है तेरे प्रोडक्क पर जो लोगों को भरॉसा था वो मैंने तोड़ दिया आसे हजारों वीडियों इंटरनेट पर वायरल होते हैं लोग शौक से देखते हैं, forward भी करते हैं, पर follow नहीं करते हैं। अगर तुझे मेरे product के बारे में पता चल गया है, और माना कि तुने मेरे company seal भी कर दी, तो उसी building में मैं एक और company शुरू करूँगा। लोगो बदल दूँगा, packaging बदल दूँगा, product का color भी बदल दूँगा, advertise भी अलग करूँगा, और लोग मेरा माल खरीदने आएंगे, जिस product को तुने मिलावटी बता कर हटाया, वो वही रहेगा। जुर्म का मतलब जानता है, एक जमाने में लोग खेतों से चुहे पकड़ कर भुन कर खाते थे, आज लोग chicken 65, chicken tikka, chicken burger, जो दिल में आएं खाते हैं, जो लोग पहले दिवाली और होली पर पकोड़े और भटूरे खाते थे, आज मसालेदार चीज़े खाते हैं, पहले की है, पहले सिर्फ पैसे वाले और उनके बच्चे ही दूद पी सकते थे, लेकिन आज, रास्ते का भिखारी भी 10 रुपे की दूद की धाली खरीद कर पी सकता है, समाज की जरूरतों को पूरा करने के लिए मिलावट ही solution है, इंदोस्तान की population 130 करोड है, सब को शुद चीज दे देना मुम्किन है क्या, कल तक भूखा मरने वाले आज भर पेट खाकर चैन से सोते हैं, तो बढ़िया खाना खाकर 80 साल के उमरे तक जीना हर एक के बस की बात नहीं है, तो जो उन्हें पसंद है खाने दो उन्हें, और 40 के उमरे में खुशी-खुशी मर जाने दो, तु अब तुझे और तेरी सच्चाई को कुछल तेंगे, बातों में टाइंग वेस्पत करो, मा डालो इसे झालो झालो, में शोधिए झालो, मा बातों में तेरी दो! हैं वह अखुड़ अँ हैंग झाओ टो start अज़ कि घुड़ अज़ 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 ज़ चिटे कि पादे कि हैंग अज़ अज़ आई है k ए ख बू़ हाह हॉाफ हाद ऑनगश अज़ फह हुग भग को गो serious हुग हुग यह जद हमाई कर दो हमाई कर दिए आपका देखाव यह रखका कि बाउ हमान कर दो हमाई हुग किया प्योट घट लट लुट टू बच्योट बच्टो जोब पकड़ो उसे देश से तुम एक के बाद एक दुश्मन क्यूँ बना जा रहे हो उने लोगों के खाने में जहर मिलाने से रोकना घलत बात है हां ये घलत है क्यूंकि सब ये बात जानते है सब को पता है वो जहर खाते है जहर भी वही देता है और इलाज भी वही करवाता है एक ही इंसान फिर भी कोई आवाज क्यों नहीं उठाता क्योंकि सब को अपनी जान प्यारी है आज सौ लोग आये थे कल चार सो लोग आएंगे सब को मारोगे हाँ मारूँगा मेरी बात सुनो वो हमारा पीछा कर रहे थे अगले स्टेशन पर हथ्यार लेकर खड़े होंगे कैसे बचोगे उनसे ये जिद छोड़ दो कोई एक जगा दिखाओ जहां पर मिलावत नहीं है सब को छोड़ दूगा इस देश में ऐसी कोई जगे नहीं है देख भाई अच्छा काम करने के लिए भी चार लोग चाहिए उन मेरे भाई तुम्हारी शादी होने वाली है जियोती के साथ प्यार की जिंदगी बसर करना प्यार का वास्ता दे कर कम्जोर कर रहे हो उस लड़की से मैच इतना प्यार करता हूँ नो उस से कई को नह ज्यादा अपने फर्श से करता हूँ देखो भाई, मान जाओ इस रास्ते पर खून ही खून है मान जाओ वरना हम सब बली चड़ जाएगे तो गबदार निकला देख मेरी बात सुन तुझे मरना ही होगा अगर मैंने तुझे नहीं मारा तो वो मेरे बीवी बच्चों को मार देंगे मैं तुझे मर गठा जब तुने चाको निकाला तुझे अनात का माउर बाप सब तुभी तो आधा मेरे अपने भी चाहते हैं कि मैं मर चाहूँ कि जब मैं जीटेजी बीजी किसी चीज़ी में मिलावट को बराश्ट नहीं करभाया तो अपने मौत में मिलावट कैसे बर्दाश्ट कर पाऊंगा? एक बात ही याद रखना, मेरी जिन्दगी और मौत उनके हाथों में नहीं, पर उनकी मौत मेरे हाथों में ही लिखी हुई है. मैं रहूँ या ना रहूँ मेरा सपना हमेशा जिन्दा रहेगा. हेलो? कहा? ठीक है, मैं देखता हूँ. ओए, चल गाड़ी खुमा. आवाँ. रोप. ओए, जाके देख जिन्दा है या मर गया. पेटरवल छिड़क कर आग लगा दे इसे. उसके बाद समंदर में फेख दियो. अब तुम ही बता, जो मैंने किया वो सही था या गलत? जरत था, तुमने पाप किया, तुम किसी की जान कैसे ले सकते हो, उन मुझरिमों को कानून सज़ा देगा. कानून तो उन्हें छू भी नहीं सकता है, जोती. तुम मुझे क्यू इस्तेमाल कर रहे हो तुम, मैं तो किसी किड़े को भी मारना पाप समझती हूं, जगन, इसलिए तुम एने तुम्हारा शरी चुना, तुम मुझ जैसी हो, और मैं तुम जैसा, तुम्हारा दिल मेरे जैसा पवित्र है, तुम चाहे जो भी कहलो, अपने पाप को पुन्य नहीं बना सकते हैं, तो क्या मुझ से, तूर चले जो मुझ से, ये तो नहीं हो सकता, अभी दो शैतान और बचे हैं, जो करना है करो पर प्लीज किसी के खून से मेरे हाथ गंदे मत करो, तुम जैसे इंसान को प्यार किया सोच कर वही शर्माती है, अब मेरे करीब आने की सोचना भी मत, अगर तुमने वश्बोर किया, तो मैं अपनी जान दे दूँगी, मुझे अपनी मा की सोगंद है, इतनी बड़ी सोगंद मत खाओ जोती, जो लोग आज खाने को जहरीला बना रहे हैं, कल वो दवाईयों में भी जहर खोलेंगे, हम उन दरिंदों को छोड़ नहीं सकते, और मेरे बिना व मुझे छोड़ कर मज जाओ, जानना चाहते हो मैं कौन हूँ, मैं हूँ, फूट सेश्टी ऑफिसर जगान, शान्त पांटर, शान्त, अगर वो कोई इंसान होता, तो उसके टुकड़े टुकड़े करके उसे जहनलू भेज़ देते, पर वो तो एक प्रेदात्मा है, उससे उसी की तरीके से ने पटना होगा, और वो मैं जानता हूँ, संधिया, आज होदी मिसमी आई, लगता है आज उन्होंने छुट्टी ले ली, अरे, एक अंडा कम पड़ी गया, मौसिया पड़ना रखना तो भूली गए, ये ले लो, क्या जमाना आ गया, दुनिया कितनी बदल गई है, आज कल के बच्चे तो समझ सही पर हैं, अब उस जगन को ही देख लो, जब वो हमारे घर आया था, कैसा नाटा कर रहा था, एकदम शरीफ, एकदम नेक, जब थोड़ा सा करीब से देखा, एकदम छूटा और मकार निकला, उस दिन तो पोल रहा था, वो तुमें छोड़ कर और किसी को देखेगा भी नहीं, और मुझे लगा कि उपरदेश से जवाब देगा, वहां से वापस आकर तुम से शादी करके तुम ही भी महा ले जाएगा, एकदम गलत सोच रहा था मैं, वो आपको क्या जवाब देगा चो इस दुनिया में ही नहीं, जगन की मौत के बारे में, आप से पहले ही मुझे बता च डॉक्तर भी कुछ बताने से मना कर रही है, मुझे ज़ाग निकली सारे बच्चे बेहोश हो गए, हे भुगवाण, क्या होगे बटा, एम्बुलेस पुलाओ, सब को उठाओ, पासी के गवर्मेंट हाई स्कूल के बच्चे खाना खाते-खाते-खाते-अचाना की बच्चे बेहोश हो गए, मौत के मुँ में समाई बच्चों को हॉस्पिटल में एड्मिज किया गया है, डॉक्टर्स की एक टीम, इमर्जन्सी बॉर्ड में उनका इलाज कर रही है, उनके मताबिक सभी बच्चों की हालन बेहत गंभीर है डॉक्टर्स 10चे बच्चों की एकुना डॉक्टर्सपिट्ट्स की खाशल व Council डॉक्टर्स कीए सब्सक्राओ सब्सक्राइब? बट-डॉक्ठ博ी, की सब्सक्राओ की कह थो? डॉक्टर्स थो Video मैं अच्छे से बढ़के बड़ा डॉक्टर बनूंगा टीचर तभी तो मेरे जैसे आप आई इस बच्छों का बहुत ही बढ़िया हिलाज कर पाऊंगा पढ़ाई खत्म होने के बाद मैं खूब कमाऊंगी तभी तो मैं दूसरों को खाना खिला पाऊंगा मेरी बच्छी को भाग दिया हाँ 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 बढ़ाई करके मैं आपकी तरह बहुत बड़ी टीचर बनूंगी नमस्कार आज की ताजा खबर तिलकनगर के गवर्मेंट हाई सेकंडरी स्कूल में दर स्टूडिंस अचानत पेहोश हो गए और पांच की मौस हो गई इस हाद्से की बज़ा थी स्कूल के बाहर मिलने वाली मिलावत वाली आइसक्रीम हेल्फ मिनिस्टर ने इस पूरी घटा पर अपसूस चताया है और कहां है कि अवरादियों को सजा मिलेगी यह खबर सुनकर मुझे बहुत ही दुख हुआ स्कूल में सुरक्षा इंतिजाम बहुत ही बढ़िया था लेकिन बच्चे बाहर जाकर आइसक्रीम वगरा खाते हैं उसकी वज़ेसे यह घटना घटी है हम मरने वाले बच्चों को पांच लाक और जिनकी सरजरी हुई है उन्हें एक लाग का बाता करते हैं कि अधिक कर देखा मैड़ कितनी असानी अपनी गलती उन्हें ने दूसरों पर डाल दी और वहार की आईसक्रीम खाकर बेहोश नहीं हुए थे लांड़ स्क्रीम ने आने वाले अंड़ों से बेहोश हुए थे जिस इसने इंडे काई सब एक एक करके बेहोश हो गए दिए जिने इंडे नहीं काई सब के सब ठीक है इन सभी बच्चों की मौत की असली बज़ाइब यह डाकर जूट बोल रहे है मैडम केसी बदल दिया इनोंने बटो पुनात का पापा आजाईए आगे आईए और साइन कर दीजिए रोग जाओ कोई भी अपने बच्चे की बॉड़ी नहीं ले जाएगा मरने वाला एक भी बच्चा आइस्क्रिम खाकर नहीं मरा वो सब के सब स्कूल में लंच खाकर मरे थे जब तक सचाही सामने आप तो सवाल उठाने को कहती है लेकिन अपना मूपंद करने के लिए हमें पांच लाख रुपए मिल रहे है मैडव मेरी बेटी मेरा कर्ज उतार कर गई जब मेरे घर में आपाइस बंचने जनम लिया सोचा क्या सिंदी की दुखा उपसे में पर आज को अपनी सिंदी की जी क्या हो रहा है सर इसकी वज़े मिलावट है हम चोटे लोग ऐसे में क्या कर सकते हम सब मजबूर हैं जोती आप ही चुप-चुप हार मान रहे हैं सर हमारा काम बच्छों को सिर्फ पढ़ाना लिखाना होता है हम कातलों को सजा नहीं दे सकते कभी नहीं बेटी दॉक्टर तुम हुए मैं चार डिग्रियां क्या लेली किसी पर भी उखा लोगी क्या मैं बीबीएस डॉक्टर हूं और तुम पांच वी की टीचर मैं क्या कर रहा हूं यह मैं तुमसे बहतर जानता हूं उनके घरवाले मान गए तो तुम्हें क्या प्रॉबलम है मुझे जार भाशन देने की बजाये बाहर लोगों से मिलो मुझे पता है किस से मिलना है और क्या करना है प्रूपला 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 प् करें अदे लेसं आदो उता करेंके से अपस्कीत अदेशकरोब ती करेंके स्झाइब करी दोировать करेंके से अओचा श्सें दोende करेंक करेंके से आदिते हुचआ रुद करें से य। किसे करेंके सभी जड़ा हुचआ कि आदाना ज ऎपना मा का लुि도 खडवा को मा का लगवा कहीं हुमान रखिया हुमा झाल realizes लगजसर пр parting लगजसर मा का लगआ कैसे गज़नों, कम शब tipाल, कम शब बाग काम неё कर दो दोड्रीत, कम ज़ार लेमिक तेह भर्पी हुदास। देखा अब अब जाकर कलेजी में ठंटक पहुंचें इसे हमेशा के लिए ठिकाने लगा दो यह काटा भी हट गया तुम्हारे रास्ते से आप यह आत्मा तुम्हें नहीं जताएगी पर आभी से इतना खुश होने का जरूरत नहीं पूरी आत्मा का खात्मा करना बहुत आसान होता है लेकिन अच्छी आत्मा को खतम करने में वक्त लगता है हम कल सूरज ढूबने का बात मैं इसको पूरी तरह से अपने काबु में कर पाएगा अगर इस प्रेत आत्मा को अमेशा के लिए शांत करना चाहते हो तो ये जिस भी शरीर को धोरन करे और तुम से बदला लेने आती है तो उस शरीर को फिनिश करना होगा उसे जला कर उसकी राख गंदे नाले में बहानी होगी तुमने चगन की राख को समंदर में बहा कर सबसे बड़ी खलती की थी इसे वो आत्मा और भी ज्यादा शुद्ध और ताकत्वर हो गई और तुम से बदला लेने लॉट आई अब उस लड़की को लाओ और उसे जला कर उसकी राख को गंदे नाले में बहाना होगा मैंने तुमसे पहले ही कह दिया ना कि पॉसीबल नहीं है फिर क्यों पीछा कर रही हो इस लैब रिपोर्ट में अंडो में मिलावट होने की बात लिखी है सर ये सब बेकार है डॉक्टर ने खुद सर्टिफाइ कर दिया है कि मौत आईस क्रीम खाने से वही थी पुलिस ने दर्च कर लिया है और उस आईस क्रीम वाले को अरेस्ट भी कर लिया है और हेल्फ मिनिस्टर भी इस पर भयान दे चुके हैं तुम्हारी इस रिपोर्ट से हम कुछ नहीं उखार सकते और तुम कह रही हो केस लड़ो केस लड़ो किस अधार पर अगर लड़ भी लू तो जी इस दुरिया में सप्चाएंगा बस यइन आपाइन अ मैं इस दुरिया में सचा इंगा था क है लड़की खत्रा क्यों मोल लेती है तेरा आशिक तो मर चुका है ना चुब चाप घर पर बैठ कर उसकी मौत का मातम क्यों नहीं मना थी टीचर तो दिल की अच्छी होती है ना तर हमें क्यों सता रही है तु मुझे जाने दूँ तुझे जाने दूँ और उसे आने दूँ ताकि वो फिर से तांडव मचाए तोनों ने मिलकर नाक में दम कर दिया है चला जागर तुने सच कहा था मैं ही गलत सोच रही थी मैं गलत थी कहा हो तुम जागर लो जाओ क्या प्राक किया है अे जाओंक कई हौँ कर दियिए क्याद किला म्दिए गूँ जागर इस है Upub... कि अच्छा तो अच्छा तो कि अच्छा जुआ है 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 सब को शुद दिखाना मेले यही सपना था न तुम्हारा है इने की वज़े से पांच महासूं बच्चे वहार है गए जैकुर्ण प्लीज इने किसी और की जान से मत खेन ले दो इन सब को मौत के गाट उतार दो मार डालो इने आग लगा दे से है हुँ ह् हुँ हुँ पार कितनी बार जलाओगे मुझे भव गफखंग को अर्फ दोफो वाँ वाँ जनके चा क्वाँ अर्फल अर्फ दो के रह सक्वाँ हुआ कि है। भाग आजसेth हुआ । हुआ करे। भाग यह पाछेth है उपरवाले प्लीज इस प्रेत से बचा ले मुझे लगता ये प्रेत आत्मा मुझे मार के ही दम लेगी कि अ train ले येखा वेखा राई ये अ घत्ली अ भा हुआ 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 हुे जद उने लुआ है वढ टो तू कुछ भी कर ले मरेवे को मार नहीं सकता है तू कर दो कर दो प्रह्क्षेन, का चिए हैं तू के मống हैं था, है ज तू है ज वर लें इनाल में एप संहें तू बचल बचल! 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 मुझे छोड़ दो मुझे नहीं मरना है मरेगा जरूर मरेगा खाने को जहर बनाने वाले कांत ऐसा ही दर्दनाक होना चाहिए मुझे छोड़ दो जाने दो नहीं जाने दूँगा तू वो दरिंदा है जो पैसो के लिए मा के दूद में भी मिलावट कर दे सिगरेट के पैकेट पर भी कैंसर की वार्निंग लिखी होती है शराब की बोतल पर भी लिखा होता है ये सेहत को बर्बाद कर सकती है आने वाले वक्त में ऐसी वार्निंग डाल चावल मसालों घी तेल और बच्चों के दूद पर ना आए इसलिए मैं हाज तुझे खत्म करके रहूंगा तुझे जीने का कोई हग नहीं है तुझे जैसे पापियों को मारने के लिए हर जनम में पैदा होगा मैं तुम जहां जाओगे मुझे अपने साथ पाओगे मैं जन्मों जन्मों तक तुम्हारे साथ चलोंगी अब हमें कोई अलग नहीं कर सकता है कर में आदा है कर दो कर दो कर दो